Hello viewers, this is Digamber Singh and I welcome you to my YouTube channel. Today I am going to teach you a new topic that is written over here, noun case. हमने noun में अभी तक noun की डेफिनेशन, उसके काइंड्स, फिर हमने नंबर, फिर हमने ये पढ़ा कि how to change a singular number into plural number, फिर हमने जेंडर पढ़ा, जेंडर के प्रकार पढ़े और जेंडर के कुछ महत्वपूर्ण नियम अभी तक मैंने इस चैनल पे अपलोड किए हैं ये वीडियोस। तो आज हम एक नए टॉपिक के साथ इसकी शुरुआत करते हैं। और केस जो है वो केस कोई ऐसा केस नहीं है जैसे हम न्यायालय में मुकदमा जैसे कहते हैं हम कि किसी ने किसी पे केस कर दिया, ये केस नहीं है, ये केस हटके है। जैसे हमने हिंदी में एक शब्द सुना होगा कारक, तो केस को कहते हैं हिंदी में कारक, संज्ञा नाउन हो गया और कारक। थोड़ा इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं हम। Cases in noun tell about the position and role of a noun in a sentence. इसका अर्थ ये हुआ कि एक जो संज्ञा शब्द होता है उसका वाक्य में उसका जो काम होता है, उसका उसकी जो भूमिका होती है और जो उसकी पोजीशन होती है, जो उसकी स्थिति होती है, ये हमें केस बताता है कि नाउन किस प्रकार के फंक्शंस को आ, उस पर्टिकुलर सेंटेंस में परफॉर्म करता है या उसकी स्थिति क्या है। तो इस दृष्टि से देखा जाए तो नाउन इंग्लिश में noun :case चार प्रकार के होते हैं। मैंने लिखा भी है यहाँ पे काइंड्स ऑफ केस। तो first one is nominative case, जिसको हम दूसरे शब्दों में सब्जेक्टिव केस कहते हैं। दूसरा है ऑब्जेक्टिव केस, जिसको दूसरे शब्दों में हम एक्यूजिटिव केस कहते हैं, एक्यूजिटिव केस। तीसरा है पॉजिटिव केस, चौथा है वोकेटिव केस। अब यदि हम हिंदी में इनको इनका अर्थ समझें तो नॉमिनेटिव केस मीन्स होता है कर्ता कारक, ऑब्जेक्टिव केस होता है आपका कर्म कारक, पॉजिटिव केस होता है संबंध कारक और वोकेटिव केस होता है संबोधन कारक। तो हमने हिंदी में इसका अर्थ जाना। वैसे हिंदी में आपने कारक और संस्कृत में आपने कारक पढ़े होंगे। तो अब हम एक एक करके पहले हम नॉमिनेटिव केस की बात करते हैं। पहला जो केस हमारे पास है वो है नॉमिनेटिव केस। अच्छा, नॉमिनेटिव केस को समझने से पहले हमें यह जानना अति आवश्यक है कि व्हाट इज़ सब्जेक्ट, सब्जेक्ट किसे कहते हैं। तो मैं यहाँ पे लिख नहीं रहा हूँ, मैं ऐसे बता रहा हूँ कि the parts of a sentence about which something is told or said is called subject. तो सब्जेक्ट वाक्य का वह भाग होता है जिसके बारे में कुछ कहा जाए, उसे हम सब्जेक्ट कहते हैं। वैसे सब्जेक्ट के बहुत सारे अर्थ होते हैं। सब्जेक्ट मीन्स कर्ता भी होता है, सब्जेक्ट मीन्स उद्देश्य भी होता है, सब्जेक्ट मीन्स विषय भी होता है, और सब्जेक्ट मीन्स प्रजा भी होता है। राजा की जो प्रजा होती है उसे हम सब्जेक्ट भी कहते हैं। बहरहाल हमें सब्जेक्ट यहाँ पे इसका अर्थ है उद्देश्य। जैसे सेंटेंस के दो पार्ट होते हैं, सब्जेक्ट और प्रेडिकेट, तो उसको सब्जेक्ट को उद्देश्य कहते हैं, सब्जेक्ट को कर्ता भी कहते हैं, डूअर कहते हैं। तो हम यहाँ पे देखेंगे कि सब्जेक्ट, जैसे एक उदाहरण यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ, रवि सिंग्स अ सॉन्ग। मैंने यहाँ पे एक एग्जाम्पल लिखा है, रवि सिंग्स अ सॉन्ग। ये एक सेंटेंस है और हम यहाँ पे सबसे पहले देखते हैं कि इसमें कौन-कौन से जो वर्ड हैं वो नाउन हैं। तो एक तो रवि हो गया, ये प्रॉपर नाउन हो गया, और सॉन्ग ये भी नाउन है, कॉमन नाउन। तो here are two nouns in this sentence. अब देखिए आप, यदि वर्ब, ये वर्ब है, मेन वर्ब है, वर्ब भी कैसी है, एम वी है, M V means main verb. Main verb से पहले जो भी या हेल्पिंग वर्ब से पहले जो भी शब्द आता है, नाउन शब्द या प्रोनाउन आता है, उसे हम कहते हैं सब्जेक्ट। अगर हम इस सेंटेंस में सब्जेक्ट का पता करना चाहें तो हम कैसे uh, इसका पता करेंगे? हमें व्हाट से, सॉरी, हु से क्वेश्चन पूछना पड़ेगा। किससे हम प्रश्न पूछेंगे? Who means कौन। अब यहाँ देखिए, रवि एक गाना गाता है। Who does sing a song? Answer will be Ravi. तो Ravi will be subject here. क्योंकि रवि एक नाउन है तो यहाँ पे जो नॉमिनेटिव case है वो नाउन है, लेकिन प्रोनाउन भी सब्जेक्टिव या नॉमिनेटिव case में आते हैं। जैसे यहाँ पे देखते हैं हम, मैंने यहाँ पे लिखा they are laughing, they are laughing, वे हंस रहे हैं। तो यहाँ देखें, अगर हम हु से क्वेश्चन पूछें, who are laughing, answer will be they, और दे जो है वो एक प्रोनाउन है। तो सब्जेक्ट नाउन भी हो सकते हैं, प्रोनाउन भी हो सकते हैं। कुछ सब्जेक्ट डमी सब्जेक्ट भी होते हैं, इट और देयर। मैं उन पे चर्चा नहीं करूँगा, उनको कभी किसी अन्य वीडियोस में हम देखेंगे, क्योंकि वो भी एक अलग सा टॉपिक हो जाएगा। तो कहने का अर्थ यहाँ पे ये हुआ कि जिसके बारे में हम कुछ कहते हैं उसे हम सब्जेक्ट कहते हैं। तो पहला रवि और दूसरे वाक्य में हमने देखा कि दे, दूसरे वाक्य में दे प्रोनाउन है और वो एक सब्जेक्ट की भूमिका में है। ये वर्ब है, ये हेल्पिंग वर्ब है, हेल्पिंग वर्ब। तो हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब से पहले जो भी शब्द आता है वो नाउन या प्रोनाउन हो सकता है, उसे हम नॉमिनेटिव case कहते हैं, कर्ता कारक कहते हैं। आशा करता हूँ आप इसको समझ गए होंगे। अब हम दूसरे case की बात करते हैं।
दूसरा जो case हमने लिखा था वो लिखा था ऑब्जेक्टिव case. दूसरा हमने लिखा था ऑब्जेक्टिव case, और ऑब्जेक्टिव बना है ऑब्जेक्ट से। पहले इसको जरा समझ लेते हैं ऑब्जेक्ट होता क्या है। ऑब्जेक्ट वह शब्द होता है, वो नाउन भी हो सकता है, प्रोनाउन भी हो सकता है। वह शब्द होता है जिस पर किसी वर्ब का सीधे-सीधे प्रभाव पड़ता है। जैसे उदाहरण के रूप में हम यहाँ पे लिखते हैं he eats an apple, he eats an apple. अब यहाँ पे देखिए, ये हम जान चुके हैं ही एक प्रोनाउन है और वो नॉमिनेटिव case में है, ईट्स मेन वर्ब है। तो इस क्रिया का, इस वर्ब का प्रभाव इस शब्द एप्पल पे पड़ रहा है। तो ऑब्जेक्ट इसे कहेंगे हम जिस पर क्रिया का प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से प्रभाव पड़ता है, उसे हम क्या कहते हैं, ऑब्जेक्ट कहते हैं। तो ऑब्जेक्ट भी दो तरह के होते हैं। ऑब्जेक्ट जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। पहला होता है डायरेक्ट ऑब्जेक्ट और दूसरा होता है इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट। इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट। अब देखिए, जो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट होता है वो उसका पता लगाने के लिए हम वाक्य में व्हाट से क्वेश्चन करते हैं, और जो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट होता है उसका हम पता करने के लिए हु या हुम से क्वेश्चन करते हैं उस वाक्य में, और हमें जो उत्तर मिलता है वो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट होता है। इसका दूसरा नाम है एक डेटिव, डेटिव case भी कहते हैं इसको, डेटिव case. तो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट में एक और बात यह है कि इसमें non living, non living object का पता लगता है, और जो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट होता है वो हमेशा लिविंग ऑब्जेक्ट की बात करता है, लिविंग ऑब्जेक्ट की बात करता है। अब मैं इसको ज़रा मिटा रहा हूँ, आप इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसको मिटा रहा हूँ मैं, और मैं फिर आपको दोनों ऑब्जेक्ट के बारे में एग्जाम्पल के थ्रू समझाऊंगा। पहले बात की जाती है डायरेक्ट ऑब्जेक्ट की। डायरेक्ट ऑब्जेक्ट मैंने बताया था इसका पता हम व्हाट से प्रश्न करने पे हमें पता लगता है। जैसे एक यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ, रमेश sings a song. ये हमने एक सेंटेंस लिखा और इस सेंटेंस में हम यदि व्हाट से क्वेश्चन करें, यदि व्हाट से क्वेश्चन करने पे हमें कोई आंसर मिल रहा है तो इसका अर्थ ये हुआ कि ये जो वाक्य है इसमें ऑब्जेक्ट है और ऑब्जेक्ट कौन सा होगा, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, यानी नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट की बात यहाँ पे होगी। रमेश सिंग्स अ सॉन्ग, और हमने क्या प्रश्न पूछना है व्हाट से, व्हाट डज रमेश सिंग, तो answer will be a song. Therefore a song will be object here and song will be direct object here, because we have, uh, known the, uh, object by asking, asking the question with the help of what. What से हमने प्रश्न पूछा और हमें उत्तर मिल गया a song. तो a song will be direct object, ये नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट है। अब दूसरा हम, अ, यहाँ पे लिखता हूँ मैं, I, uh, I like her, I like her. मैंने यहाँ पे एक वाक्य लिखा I like her. अब इसको मैंने बताया था कि जो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, ये इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट की बात मैं कर रहा हूँ, ऑब्जेक्ट लिखा मैंने। इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट का पता हम, मैंने बताया था कि हम यदि उसमें हु से या हुम से क्वेश्चन करें तो हमें आंसर जो मिलेगा वो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट होगा, और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट हमेशा non living, sorry living thing के लिए आता है, सॉरी लिविंग थिंग के लिए क्या आता है, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट आता है। तो यहाँ पे किससे प्रश्न पूछे हम, हु या हुम से। तो किससे प्रश्न पूछेंगे, जैसे I like her, whom I like, answer will be her, whom do I like, answer will be her. तो her will be indirect object, और जो हर है वो फेमिनिन जेंडर का आ, क्या है, प्रोनाउन है, पॉजिटिव प्रोनाउन है और पॉजिटिव एडजेक्टिव भी होता है ये। तो यहाँ पे इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट हमें मिल गया है हर, जो कि लिविंग ऑब्जेक्ट है। तो आशा करता हूँ कि आप इन दोनों में डिफरेंस करना आपको आ गया होगा। अब मैं एक ऐसा वाक्य लिखूंगा जिसमें दोनों ऑब्जेक्ट आपको देखने को मिलेंगे। वेल व्यूअर्स, अब जो ऑब्जेक्टिव case में मैंने बताया था कि दो ऑब्जेक्ट होते हैं, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट, और दोनों के उदाहरण मैंने आपको बताए थे। अब हम एक ऐसा एग्जाम्पल यहाँ पे लिख रहे हैं जिसमें दोनों ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट को हम पता कर सकते हैं, या यूँ कहें कि there will be both of the objects in this sentence. तो यहाँ पे जैसे मैंने लिखा Hari teaches me English, Hari मुझे इंग्लिश पढ़ाता है। अब पहला जो ऑब्जेक्ट है, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट की प्राप्ति करने के लिए हम क्या करते हैं, व्हाट से क्वेश्चन पूछते हैं। तो क्या होगा, what does, what does Hari teach me, तो आंसर विल बी इंग्लिश, कि हरी मुझे क्या पढ़ाता है, तो उत्तर क्या आएगा, इंग्लिश। तो English will be direct object because English is a non living, uh, thing. अब दूसरा जो, uh, हम इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट की प्राप्ति करेंगे तो कैसे करेंगे, हम प्रश्न पूछ, पूछेंगे हुम से, to whom English is taught by Hari, तो आंसर विल बी मी। तो मी इसमें क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट, और ये जो इंग्लिश है वो, अ, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो जाएगा, डी ओ डायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो जाएगा, क्योंकि इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट जो होता है वो लिविंग थिंग के लिए प्रयुक्त होता है। तो मी जो है वो प्रोनाउन है और वो आई, अ, आई का जो, अ, ऑब्जेक्टिव case है वो मी है। तो आई प्रोनाउन है, आई किसी के लिए प्रयुक्त होता है। तो आप समझ गए होंगे कि ऑब्जेक्टिव case में जो ऑब्जेक्ट होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं और उनके उदाहरण आपने देखे। अभी हम बात करते हैं तीसरा जो case है वो है पॉजिटिव case, और मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट case इसमें है जो ज़रा टफ है। इतनी आपको ज़रा इस वीडियोस को, इस प्रकार की वीडियोस देखनी पड़ेंगी या इस वीडियो को आपको कई बार देखना पड़ेगा। तीसरा जो है वो है पॉजिटिव case. पॉजिटिव case हिंदी में इसे कहते हैं संबंध कारक। अब जो संबंध कारक भी दो प्रकार के होते हैं, एक होता है एपोस्ट्रॉफी एस। किसी शब्द में लिविंग थिंग में हम यदि एपोस्ट्रॉफी एस लगाएँगे, जैसे मैं लिखा हूँ यहाँ पे I found Ravi's watch, मुझे रवि की घड़ी मिली। तो यहाँ पे देखिए, देखिए जो वॉच है वो एक नाउन है, और नाउन जो है, नाउन का जो अधिकार है वो रवि के पास है, मतलब नाउन वॉच का जो अधिकार है वो रवि के पास है, अर्थात रवि की वो घड़ी है। तो एक तो ये हो गया। एक हम दूसरा एक उदाहरण और देखते हैं जिसमें ऑफ का प्रयोग करते हैं, जैसे, हम्म, the mother of Kareena is very kind, Kareena की माँ बहुत दयालु है। तो यहाँ पे देखिएगा आप, ये ऑफ जो है वो भी पोजीशन, अ, पोजीशन का, अ, बोध करा रहा है, वो पॉजिटिव case है। इसके अलावा आपने कुछ शब्द देखे होंगे जो पॉजिटिव केस में आते हैं, कुछ प्रोनाउंस देखे होंगे आपने, जैसे मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ I learn my lesson. Lesson है नाउन, और ये जो माई है ये लेसन से पहले आकर उसका संबंध आई, आई का जो संबंध कारक है वो क्या, क्या है, माई है, और माई अपना संबंध स्थापित कर रहा है लेसन से। तो नाउन से पहले जो शब्द आते हैं वो, आ, वो कहलाते हैं, यहाँ पे लिख लेता हूँ मैं, पॉजिटिव एडजेक्टिव कहलाते हैं वो, एडजेक्टिव। एक बार मैं फिर बता रहा हूँ, यदि कोई शब्द जो नाउन से पहले आए और उससे अपना संबंध स्थापित करे तो ऐसे शब्दों को हम कहते हैं पॉजिटिव एडजेक्टिव। दूसरा हम एक उदाहरण और लेते हैं, दिस पेंसिल इज माइन। अब यहाँ देखिए आप, this pencil is mine, mine जो वर्ड है वो है पॉजिटिव प्रोनाउन। ध्यान रखने वाली बात यह है कि जो माइन है या योर्स होता है, अर्स होता है, ये कुछ शब्द होते हैं जो पॉजिटिव प्रोनाउन होते हैं, क्योंकि इनके तुरंत बाद कभी भी कोई नाउन का प्रयोग हम नहीं करते हैं। अगर मैं यहाँ पे इसको बदलूं, इसको हम पॉजिटिव एडजेक्टिव में बदलें तो कैसे हो जाएगा, दिस इज माई पेंसिल। अब देखिए आप इसको ध्यान से देखिए, पेंसिल है नाउन, नाउन से पहले एक शब्द आया है जो कि पेंसिल से उसका संबंध स्थापित कर रहा है, तो जो माई है, my will be here as possessive adjective. लेकिन यहाँ माइन के बाद कोई शब्द हम प्रयोग, उनका प्रयोग नहीं करते हैं, तो ये पॉजिटिव प्रोनाउन हो गया। तो I think you have understood this, uh, possessive case very well. If not, you can write in the comment box, uh, so that I can make another video, uh, about possessive case. तो ये तो हमने देख लिया। अब जो लास्ट वाला है, जो लास्ट वाला है वो है वोकेटिव केस। वोकेटिव केस, तो वोकेटिव केस में क्या होता है कि हम किसी नाउन या प्रोनाउन को क्या करते हैं, संबोधित करते हैं, खासकर नाउन को हम संबोधित करते हैं। जैसे Mohan comma come here, Mohan come here. पहले हमने मोहन को संबोधित करके कहा कम हियर, मोहन यहाँ आओ। इसको हम दूसरे तरीके से भी इस वाक्य को कह सकते हो, कह सकते हैं, कै, कै, कैसे लिखेंगे? पहले हम we one को आगे ले आएंगे, कम हियर और कॉमा, फिर हम मोहन लिखेंगे। तो कम हियर मोहन, इसका अर्थ भी यही है जो ऊपर वाले वाक्य का है। तो वोकेटिव case भी आप समझ गए होंगे, जिसको हम संबोधन कारक कहते हैं। अब मैं एक आ, case से हटके थोड़ा एक छोटा सा टॉपिक तो नहीं कह सकते, लेकिन एक छोटा टर्म है noun in apposition. Noun in apposition. अभी जो हम पढ़ रहे हैं ना, हम नाउन के फंक्शन और नाउन की पोजीशन की बात कर रहे हैं। उसके आधार पर हमने चार case देखे। ये जो है, ये मैं आ, इसके अलावा बता रहा हूँ कि नाउन कभी-कभी एपोजिशन के रूप में भी होता है। उदाहरण से और स्पष्ट हो जाएगा। एग्जाम्पल जैसे P T Nehru comma the first prime minister of India wrote a number of books, a number of books. अब यहाँ देखिए आप, पीटी नेहरू, पंडित नेहरू के बारे में और जानकारी हमें दी गई है। और जो जानकारी हमें दी जाती है ना, वो जैसे हमने पीटी नेहरू लिखा, यहाँ पे हमने कॉमा लगाया, इसके बाद जो भी है, ये जो शब्द है ना, ये पीटी नेहरू के बारे में एडिशनल इंफॉर्मेशन दे रहे हैं। क्या है? The first prime minister of India, Bharat के प्रथम प्रधानमंत्री। अर्थात भारत के प्रथम प्रधानमंत्री और पीटी नेहरू, ये एक दूसरे के पूरक हैं। पीटी नेहरू के बारे में एडिशनल इंफॉर्मेशन हमने the first prime minister of India दी है, और इसी को हम नाउन इन एपोजिशन कहते हैं। नाउन इन एपोजिशन इसी टर्म को कहते हैं। तो आशा करता हूँ ये समझ गए होंगे। चलो एक और आपको बता देते हैं कि sometimes noun functions as, noun functions as कॉम्प्लीमेंट। तो यहाँ पे मैंने कॉम्प्लीमेंट लिखा, जिसको हम पूरक कहते हैं। उदाहरण के बाद हम इसको अच्छी तरह से समझ सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ ही इज़ अ डॉक्टर, तो he is a doctor, he बराबर डॉक्टर, डॉक्टर बराबर ही, अर्थात जहाँ पे कोई प्रोनाउन या नाउन से किसी वाक्य की शुरुआत होती है, उसके बाद कोई लिंकिंग वर्ब, ये लिंकिंग वर्ब है, उसके बाद एक ऐसा शब्द आता है जो उसी शब्द के बारे में और जानकारी देता है। नाउन इन एपोजिशन में क्या हो रहा था कि हम किसी किसी शब्द, नाउन शब्द को लिख रहे थे, उसके बाद कोमा के भीतर हम कुछ और एडिशनल जानकारी दे रहे थे। तो यहाँ पे क्या है, he is a doctor, he doctor है और डॉक्टर ही है, या Sarla is a singer, Sarla जो है एक सिंगर है। तो सरला को पूरा कर रहा है ये शब्द सिंगर, सिंगर को सरला और सरला को सिंगर पूरा कर रहा है। तो ये जो लास्ट वाला है ना सिंगर और यहाँ पे ऊपर डॉक्टर, ये कॉम्प्लीमेंट कहलाते हैं। मतलब इसके बारे में एडिशनल जानकारी देते हुए भी इसको इक्वल करते हैं, मतलब डॉक्टर ही और आ, ही डॉक्टर। इसी तरह Sarla singer, singer is Sarla. तो डॉक्टर हो गया और सिंगर हो गया, ये क्या हो गया, कॉम्प्लीमेंट हो गया, जिसको हिंदी में हम पूरक कहते हैं। कॉम्प्लीमेंट एक दूसरा भी होता है, यहाँ पे मैं इसकी स्पेलिंग ले लेता हूँ, कॉम्प्लीमेंट। कॉम्प्लीमेंट मीन्स होता है प्रशंसा या बधाई देना भी हो सकता है इसका अर्थ। तो इसमें आई है और इसमें ई है। तो आशा करता हूँ आप, ये ज़रा आज लंबी वीडियो हो गई है, आशा करता हूँ आप जितना मैंने आज पढ़ा है उसको आप समझ गए होंगे। तो सबसे पहले आज हमने क्या क्या देखा, सबसे पहले हम हमने देखा कि जो नाउन है ना, नाउन है वो नॉमिनेटिव case में उसका फंक्शन, मतलब वो एक वर्ब का सब्जेक्ट होता है, जैसे Harish wrote a letter, Harish ने एक पत्र लिखा, तो हरीश यहाँ पे वर्ब का सब्जेक्ट हो गया, तो Harish will be in nominative case. दूसरा हमने पढ़ा था ऑब्जेक्टिव case, जैसे ही ईट्स अ ब्रेड, वह एक ब्रेड खाता है। तो यहाँ पे देखो ये वर्ब का ऑब्जेक्ट है, ये ये ब्रेड जो है ऑब्जेक्ट है इस वर्ब का। तीसरा हमने देखा पॉजिटिव वाला, तो पॉजिटिव में हमने देखा जैसे आई am I am a big fan, a big fan of yours. तो यहाँ पे हमने देखा कि I am a big fan of yours, ये जो ऑफ है ये संबंध कारक शब्द होता है। इसके अलावा Hari's mother is ill, Hari की जो माँ है वो बीमार है। तो यहाँ पे अपोस्ट्रॉफी से हमने क्या किया, इस, इसका अर्थ होता है काकी के, जैसे ऑफ का अर्थ होता है काकी के, उसी तरह से अपोस्ट्रॉफी एस का अर्थ क्या होता है, काकी के। हम एपोस्ट्रॉफी एस का जो प्रयोग करते हैं आमतौर पे मैक्सिमम हम क्या करते हैं, in most of the cases हम क्या करते हैं, लिविंग थिंग्स के लिए हम एस का प्रयोग करते हैं, एपोस्ट्रॉफी एस का प्रयोग करते हैं, और ऑफ का प्रयोग हम करते हैं नॉन लिविंग थिंग के लिए। इसके अलावा पॉजिटिव केस में मैंने आपको पॉजिटिव प्रोनाउन और पॉजिटिव एडजेक्टिव बताया। पॉजिटिव प्रोनाउन वहाँ पे होता है जहाँ पे उसके बाद कोई नाउन नहीं आता है, जैसे माइन हो गया, हो गया, योर्स हो गया, इस तरह के जो वर्ड, अर्स हो गया, इस तरह के वर्ड होते हैं पॉजिटिव प्रोनाउन। और पॉजिटिव एडजेक्टिव वे शब्द होते हैं जो अपने साथ नाउन को लाते हैं, अर्थात नाउन उनके बाद आता है, जैसे his pencil, his pen, my marker, इस तरह के जो वर्ड होते हैं वो पॉजिटिव एडजेक्टिव होते हैं। I hope you must have understood this topic very well. If you like my video, you can like it, you can share this video and you can subscribe my channel. Thanks for watching this video.